नमस्कार दोस्तों, Tejasswi Prakash और karan kundrra आखिरकार किस दिन शादी करने जा रहे हैं, पूरी बात आज मैं आप लोगों के सामने पेश करने जा रहा हूं। मेरा नाम है रोहित नागर और आप देख रहे हैं देश का सबसे number one entertainment YouTube channel Focus Bollywood. जी हां, जैसा कि सभी दोस्त जानते हैं कि Tejasswi Prakash इन दिनों Naagin Season 6 में ज़्यादा ही व्यस्त हैं। वहीं बात की जाए आपके अपने फेवरेट karan kundrra इस समय अपने अलग-अलग प्रोजेक्ट को लेकर बिजी हैं, लेकिन जल्दी ही एक बार फिर से इन दोनों के बीच में शादी की खबर फिर से लोगों के बीच में आ रही है। जैसा कि सभी दोस्त जानते हैं कि karan kundrra और Tejasswi Prakash Bigg Boss 15 से बाहर निकलने के बाद में लगातार एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और जल्द ही शादी के पवित्र बंधन में भी बंध जाएंगे। क्योंकि हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, हम आज प्रूफ के साथ में आप लोगों को बता देना चाहते हैं। आप लोगों को ये तो पता ही चल गया होगा कि karan kundrra और साथ में Tejasswi Prakash एक दूसरे के सबसे अधिक करीब हैं, क्योंकि इतने करीब जा चुके हैं एक दूसरे के जो कि किसी ने तुलना भी नहीं की होगी। और karan kundrra Tejasswi Prakash आज एक दूसरे के बगैर एक पल नहीं रह सकते। लेकिन दोस्तों, Tejasswi Prakash के पेरेंट्स ने हाल ही में ही एक बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि karan kundrra और Tejasswi Prakash जो कि इसी साल के एंड में यानी 2022 में ही दोनों शादी के पवित्र बंधन में बंधेंगे। और अगर ऐसा होता है जल्द में ही तो ये वाकई में Tejasswi Prakash और karan kundrra यानी दोनों के लिए सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है। लोगों को पता है कि Tejasswi Prakash एक ऐसी सेलिब्रिटी हैं जो कि अपने फेम के लिए भी जानी जाती हैं और एक से बढ़कर एक काम किए हैं Tejasswi Prakash ने। वहीं karan kundrra ने बिग बॉस 15 में भी काफ़ी सपोर्ट किया है बिग बॉस 15 में Tejasswi Prakash को। और karan kundrra Tejasswi Prakash के अगर लव स्टोरी और जर्नी की बात की जाए तो दोनों की जर्नी काफ़ी स्ट्रॉन्ग गिनी जाती है। दोनों ही एक दूसरे के साथ में काफ़ी पावरफुल भी नज़र आते हैं। हाल ही में ही Tejasswi Prakash ने बताया है कि karan kundrra उनके लिए वर्ल्ड के सबसे बेस्ट बॉयफ्रेंड में से एक हैं। जी हाँ, सबसे अच्छे बॉयफ्रेंड साबित हुए हैं। और हाल ही में ही Tejasswi Prakash के पेरेंट्स ने karan kundrra के पेरेंट्स से मुलाकात की है और इस बारे में एक नया मुद्दा निकल के आया है कि जल्दी ही दोनों बच्चों की शादी करा दी जाएगी। साथ ही दोस्तों, आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अक्सर देखा गया है कि Tejasswi Prakash एंड karan kundrra एक दूसरे से काफ़ी खुश भी नजर आते हैं। साथ ही दोस्तों, मैं आज आप लोगों से एक अनुरोध जरूर करना चाहूँगा। गाइस, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर अभी नए जुड़े हैं तो कृपया मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट करके आप लोग मेरे को ज़रूर बताइए। Thank you so much.